हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। लास्ट वीडियो में हमने एडजेक्टिव की डेफिनेशन और एडजेक्टिव की कुछ क्लासेस की थी। आज उन्हीं क्लासेस को हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे पहली जो क्लास है वो है एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, यानी कि गुणवाचक विशेषण। The words which show the quality और state of noun are called the adjective of quality. This adjective answer the question of what kind. वे शब्द जो संज्ञा के गुण या दशा दर्शाते हों गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। नाउन के गुण या प्रकार को प्रकट करने वाले शब्द को एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी या गुणवाचक विशेषण कहते हैं। The word और words describing the quality of a noun are classified as adjective of quality. कुछ एग्जाम्पल हैं। कलकत्ता एक बड़ा शहर है, Calcutta is a big city. Prakash एक ईमानदार लड़का है, Prakash is an honest boy. Mohan एक उपद्रवी लड़का है, Mohan is a mischievous boy. Suresh एक बहादुर लड़का है, Suresh is a brave boy. गुणवाचक विशेषण एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी किस प्रकार की या कैसा प्रश्नों के उत्तर में आता है। इस श्रेणी के एडजेक्टिव संबंधित नाउन के गुण के बारे में विश्लेषण करते हैं कि उसमें क्या गुण हैं। When the adjective answers questions like what type or how, it is known as adjective of quality. An adjective in this category elaborates on the some quality of the noun, जैसे ऊपर के उदाहरणों में, इन द एग्जाम्पल अबव, जैसे ही ऊपर के हैं एग्जाम्पल वैसे ही एग्जाम्पल आ जाएंगे। जैसे उसमें दिया हुआ था बिग शब्द बताता है कि शहर कैसा है, बड़ा है, Calcutta is a big city. Big describes the size of the city. कैसा व्यक्ति का उत्तर मिलता है, the answer of what type of person is honest, कैसा है इंसान, ऑनेस्ट है। सेकंड क्लास है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, परिमाणवाचक विशेषण। The word which shows the quantity और degree of a noun is called adjective of quantity. This adjective answer the question how much. वे शब्द जो संज्ञा की मात्रा दर्शाते हों परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। नाउन द्वारा उल्लेखित व्यक्ति, प्राणी, स्थान या वस्तु की मात्रा के बारे में जानकारी देने वाले एडजेक्टिव को एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। The word और words describing the quantity of nouns that are not actually be counted fall under the category adjective of quantity. I ate some rice, we have had enough experience, you have no shame. यहाँ उपयोग किए गए शब्द सम, इनफ, नो की जानकारी देते हैं। ये बताते हैं कि कितने चावल यानी कि राइस, तजुर्बा यानी कि एक्सपीरियंस और शर्म यानी कि शेम का विवरण दिया जा रहा है। सम, इनफ, नो, Each of the adjectives used in the examples above tell about the quantity of rice, experience and shame respectively. These do not express quantity in terms of actual countable numbers. Adjective quantity का उपयोग कितने प्रश्न के उत्तर में, उस उत्तर में होता है जहां adjective of quantity is used in response to the question how much, where counting can not be done. इसके विपरीत एक विशेषण की एक वो श्रेणी है जो उस उत्तर में होते हैं जिन्हें गिना जा सकता है। इस श्रेणी को एडजेक्टिव ऑफ नंबर कहते हैं। In contrast to this there is a category of adjectives that are used represent nouns that can be counted. This category is called the adjective of number. कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे गली में कुछ आदमी है, there are some man in the street, यानी कि पता नहीं है हमें कि कितने आदमी हैं। बर्तन में बहुत कम पानी था, there was a little water in the pot, कितना पानी था हम मेज़र नहीं कर सकते। सारा धन खर्च कर दिया गया, the whole sum was expended, पता नहीं कितना खर्च किया है। अपने स्वास्थ्य का ठीक से ध्यान रखो, take great care of your health. Adjective of number, संख्यावाचक विशेषण। The word which shows the number of things or person are called adjective of number, numeral adjective. This adjective answer the question how many. वे शब्द जो संज्ञा की संख्या दर्शाते हों संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। एडजेक्टिव ऑफ नंबर का उपयोग कितने प्रश्न के उस उत्तर में होता है जहां गिनती की जा सकती है। यह बता, यानी कि आप काउंट कर सकते हो चीज़ों को। यह बताता है कि कितने व्यक्तियों या वस्तुओं से हमारा अभिप्राय है या व्यक्ति या वस्तु किस क्रम में है। संख्या की जानकारी देने वाले इस विशेषण को संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। Adjective of number is used to answer the question how much wherever it can be counted. Definite numeral adjective, निश्चित संख्यावाचक विशेषण। डेफिनाइट न्यूमरल एडजेक्टिव निश्चित संख्या की जानकारी देता है और definite numeral adjective gives information in terms of the exact number और denotes an exact number one two three first second आदि। एग्जाम्पल हैं कुछ। मुझे एक किताब चाहिए, I need one book. ये दो लड़कियां बहनें हैं, these two girls are sisters. उस लड़की ने दौड़ प्रथम स्थान पर पूर्ण की, that girl finish the race in the first position. वे शब्द जिनसे संख्या का पता चलता है कार्डिनल्स कहलाते हैं और ये कितने how many सूचित करते हैं। The words that inform about the number are called cardinals, they answer the question how many. दूसरी तरफ फर्स्ट, सेकंड, थर्ड इत्यादि जैसे शब्द हैं, ये ऑर्डिनल्स कहलाते हैं और ये क्रम में कितवा सूचित करते हैं। On the other hand there are words like first, second, third etcetera. These are ordinals and they describe the position in a series. Example है, मैं बारहवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। I read in class twelfth. Lata की दो बहनें हैं। Lata has two sisters. Definite हो गया। अब है इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण जो कि अनिश्चित होगी। Indefinite numeral adjective don't denote an exact number. वह एडजेक्टिव जो कोई निश्चित संख्या प्रकट नहीं करता इनडेफिनेट न्यूमरल एडजेक्टिव कहलाता है। जैसे adjectives that do not give a definite number are known as indefinite numeral adjective, like all, no, many, few, some, any, certain, several. कई लोग इस कारखाने में काम करते हैं। Many people work in this factory. कोई भी विद्यार्थी परीक्षा में सफल हो सकता है। Any student can pass the exams. इन्हीं शब्दों का उपयोग एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी के लिए किया जाता है। विभाजन के समय उस नाउन पर गौर करने जिसका यह विवरण देता है, यदि उस नाउन को गिना जा सकता है तो यह एडजेक्टिव ऑफ नंबर के अंतर्गत वर्गीकृत होगा, नहीं तो इसे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी का दर्जा दिया जाएगा। These adjectives are same as those used in the adjective of quantity. The classification depends on the noun that they describe. If the noun is countable, then it is adjective of number, otherwise it is adjective of quantity. अब एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी में क्या हो जाएगा? I would like to eat some rice, मैं कुछ चावल खाना चाहता हूँ। और एडजेक्टिव ऑफ नंबर में क्या आ जाएगा difference? Any student can pass the exam, कोई भी विद्यार्थी परीक्षा में सफल हो सकता है। Some specifies the how much rice uncountable item, कोई जानकारी देता है कितने चावल ऐसी वस्तुएँ जिनको गिना नहीं जा सकता। एग्जाम्पल हैं, कुछ छात्र चतुर हैं, सम बॉयज़ आर क्लेवर, सभी लोगों का मानना है, ऑल मैन मस्ट डाई। ये थे कुछ एग्जाम्पल एडजेक्टिव की कुछ क्लास के। थ्री क्लासेस आज हमने की हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी करेंगे। तब तक के लिए आप इनको नोट डाउन कीजिए, रिवाइज कीजिए, कुछ क्वेश्चन है तो पूछिए और पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशंस हैं वो आपको आपके मोबाइल में मिल जाए।